जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, मूवीज़ तरह तरह की बनती हैं और शायद मुझे ऐसा लगता है एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में इसी चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत भी है। अलग अलग तरह की मूवीज़ बनती हैं जिससे कि लोग अपनी अपनी पहचान से अपने अपने तरीके से हाँ मूवी देख सकते हैं। अब अगर आप सोच रहे हैं मैंने यहाँ से क्या देखा, तो मैं ये देख रहा था कि माइक कनेक्टेड है कि नहीं है। तो बात यह है कि 11 तारीख को बहुत बड़ा क्लैश देखने के लिए मिला, Gadar 2 वर्सेस OMG 2। अब देखिए, दोनों ही मूवीज़ अपने अपने तरीके से मुझे लग रहा है कि बेस्ट मूवीज़ हैं। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपकी जानकारी के लिए एक छोटी सी जानकारी दूंगा। लगान आप सभी ने देखी होगी ऑलमोस्ट, मुझे ऐसा लगता है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये मूवी हम सभी की एक पसंदीदा मूवीज़ में से भी एक है, जिन मूवीज़ को हम लोग कल्ट क्लासिक की श्रेणी में डालते हैं, कुछ उस टाइप की मूवी है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि आज से 22 साल पहले जब गदर रिलीज़ हुई थी, तब गदर के साथ में ठीक उसी दिन लगान भी रिलीज़ हुई थी। गदर और लगान, इन दोनों के बीच में क्लैश हुआ था, बहुत बड़ा क्लैश था उस टाइम का। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया, पब्लिक इस बात को समझ गई कि दोनों ही मूवीज़ अपनी अपनी जगह पर सही मूवीज़ हैं। और आज की बात है कि कोई भी गदर वर्सेस लगान की बात नहीं करता। अब गदर वर्सेस लगान की बात तो नहीं करता, लेकिन उसके बावजूद भी आप ये देखिए कि गदर के भी उतने ही चाहने वाले हैं और लगान के भी अपने ही चाहने वाले हैं। तो यहाँ पर लड़ाई झगड़े वाली बात तो है ही नहीं। और अब मुझे ऐसा लग रहा है कि OMG और गदर के साथ भी कुछ ऐसा ही होना है कि इन दोनों के अपने अपने दर्शक वर्ग हैं। ऑब्वियस सी बात है, Gadar 2 आज की तारीख में बहुत अच्छा कमा रही है और OMG 2 उसके सामने उतना नहीं कमा पा रही, बट हाँ अपनी कैपेसिटी में वो कमा रही है। बट लॉन्ग रन में अगर हम देखें तो शायद OMG 2 की भी रिपीटेटिव वैल्यू अच्छी खासी रहेगी। रिपीटेटिव वैल्यू अगर आपको नहीं पता है तो बता दूं, किसी भी मूवी को जब वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आती है, सैटेलाइट पर आती है, तो बार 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 देखने का जो एक रेट होता है उसको हम रिपीटेटिव वैल्यू कहते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इस बात के साथ सेटल डाउन कर सकते हैं कि यार हर मूवी का अपना एक दर्शक वर्ग होता है। अक्षय कुमार हालांकि अभी इस पूरे पचड़े में काफ़ी परेशान है, नोटिस उनको महाकाल के पुजारियों द्वारा भेजा गया है, सेंसर बोर्ड के ऊपर भी वो तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो कि इस समय अक्षय कुमार के भी इर्द गिर्द चल रही हैं, लेकिन इन सबके बावजूद भी OMG 2 ने अपना एक दर्शक वर्ग बना लिया है। भरोसा ना हो तो आप मेरे कल के वीडियोस पे जाकर कमेंट्स देख सकते हैं। कई सारी पब्लिक है जो कि वहाँ पर आकर कमेंट कर रही है कि भाई हमने मूवी देखी और हमको बहुत अच्छी लगी। देखिए, मैं जितना मुझे समझ में आ रहा है इतना ये है कि यार OMG को शायद अभी रिलीज़ करना नहीं था, या तो कुछ समय पहले करना था या कुछ समय बाद में करना था। आपने Gadar 2 के साथ क्लैश नहीं करना था। Gadar 2 के साथ क्लैश से कई सारी मूवीज़ बची हैं, बाय the way मैं आपको बता दूं। तो ऐसे में अगर ये लोग भी थोड़ा स्टेप बैक कर लेते या पहले ही रिलीज़ कर देते तो शायद ठीक रहता। पहले रिलीज़ करना तो खैर मुनासिब था नहीं, क्योंकि सेंसर बोर्ड से काफ़ी गुत्थम गुत्थी चल रही थी। तो ऐसे में हो सकता था कुछ दिन और इंतज़ार करके रिलीज़ कर सकते थे, क्योंकि एक अच्छी मूवी है, एक ब्यूटीफुल मूवी है, एक बहुत ही अच्छे सब्जेक्ट पर बनी हुई मूवी है। तो आ, कहना सही रहेगा कि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचती तो ज़्यादा अच्छा रहता। हालांकि अभी भी अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचेगी और लोग देखेंगे, माउथ पब्लिसिटी काफ़ी अच्छी हो रही है। लेकिन हाँ, गदर का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट इसकी कमाई के ऊपर पड़ रहा है।
और आज की तारीख में कोई माने या ना माने, मूवी रिव्यू के बाद में यदि कोई व्यक्ति मूवी देखने के पहले कोई चीज़ का ध्यान देता है तो उसका कलेक्शन होता है, क्योंकि कलेक्शन एक लिहाज से ये देखा जाता है कि भाई मूवी जो है लोग देख भी रहे हैं कि नहीं देख रहे। रिव्यू तो चलो अच्छा है बुरा आ गया, लेकिन पब्लिक उसको देख रही है कि नहीं देख रही, ये एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट बन जाता है किसी भी चीज़ में। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि जिस भी चीज़ को हम फॉलो करना चाहते हैं उस चीज़ को फॉलो करने के लिए सिर्फ ऐसा नहीं है कि आप उसको ब्लाइंडली फॉलो कर लें, उसमें कुछ चीज़ें भी होनी चाहिए। OMG 2 के कलेक्शन की यदि हम लोग बात करें तो उसका कलेक्शन काफ़ी प्रॉमिसिंग निकल कर आया। एडवांस बुकिंग हालांकि इसकी काफ़ी स्लो रही थी और एडवांस बुकिंग के लिहाज से अगर हम देखें तो मात्र पहले दिन जो हुई थी 5 करोड़ की एडवांस बुकिंग हुई थी, दूसरे दिन तो फिर हमने ध्यान भी नहीं दिया। लेकिन हम उसके बाद से इसका कलेक्शन लगातार बढ़ा ही है। पहले दिन की अगर हम कलेक्शन की बात करें तो करीब 10.25 करोड़ के आसपास पहुंचा था। दूसरे दिन के कलेक्शन की बात करें तो 50% की ग्रोथ के साथ में ये करीब 15 करोड़ 30 लाख के ऊपर बंद हुआ। जो इसके अर्ली रुझान की हमने कल बात करी तब ये कुछ 14 करोड़ के आसपास था, तो कंसोलिडेट होकर ये 1 करोड़ बढ़ ही गया, 15 करोड़ के आसपास एंड हुआ है। संडे को हालांकि इसका कलेक्शन जितना बढ़ना चाहिए था उतना नहीं बढ़ा। संडे को मुझे एक उम्मीद थी कि 18 से 19 करोड़ इसका कलेक्शन जाएगा, लेकिन संडे को हमने देखा भाई कि Gadar 2 की सुनामी मची हुई है, तो इसीलिए इसको उतना ज़्यादा कलेक्शन नहीं मिल पाया। इसका कलेक्शन रहा है 17.5 करोड़ रुपए, एक आध करोड़ हो सकता है अभी भी ऊपर नीचे कुछ हो जाए कंसोलिडेट होते होते। और मंडे के जो प्रिडिक्शंस निकल कर सामने आ रहे हैं वो करीब करीब 11 करोड़ रुपए बोल रहे हैं। तो ऐसे में मूवी का अभी तक का कलेक्शन 43 करोड़ रुपए तो हो चुका है। 3 दिन में 43 CR इसने कमाए हैं। बजट की बात करें तो इस मूवी का बजट है 150 करोड़ के आसपास। और यहाँ पर सबसे बड़ा ग्लिच जो है वो ये है कि इसको गदर से भी आधी स्क्रीन्स मिली है। मतलब गदर की स्क्रीन्स करीब 4000 हैं, तो अक्षय कुमार की OMG 2 की जो स्क्रीन है करीब 1500 से 2000 है। तो एक उस लिहाज से भी हम लोग बात कर सकते हैं कि इसका कलेक्शन ऑलमोस्ट आधा ही है, जैसा कि तारा सिंह जी की मूवी, सनी देओल सिंह जी की मूवी Gadar 2 का है। तो यहाँ पर दोनों ही मूवीज़ के पास में अपने अपने एस्पेक्ट हैं, अपने अपने हिस्सेदारी है कि उसको किस हिसाब से देखना है या इसको किस हिसाब से देखना है। लेकिन हाँ, एक मोटे तौर पर बात हम ये कह सकते हैं कि OMG 2 का कलेक्शन यहाँ पर आ, मुझे ऐसी गट फीलिंग सी आ रही है कि अगर ये शायद Gadar 2 के अलावा किसी और दिन रिलीज़ हुई होती तो शायद काफ़ी बेहतर रहता। लेकिन बात वही है कि सेंसर बोर्ड की गुत्थम गुत्थी के कारण इस मूवी में ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा विवाद खड़े हो चुके थे और उस कारण से भी इस मूवी को काफ़ी दिक्कतें हुई हैं। बाकी आपका क्या कहना है इस बारे में, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, लिख के ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।